ये क्वेश्चन gate twenty twenty one में पुट हुआ है। देखो इसमें क्या कह रहे हैं, suppose the database system crashes again while recovering from the previous crash. इस बात का मतलब क्या हुआ कि एक बारी सिस्टम क्रैश हुआ, सिस्टम क्रैश होने के बाद हम लोगों ने रिकवरी प्रोसेस चलाया और जब हम लोग रिकवरी प्रोसेस चला रहे थे उस दौरान दोबारा से सिस्टम क्रैश हो गया, ठीक है। अच्छा आगे उसके बाद क्या कह रहे हैं, assume check pointing is not done by the database either during the transactions or during recovery, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि आ, हमने चेक पॉइंटिंग का कंसेप्ट लगाया ही नहीं है, ठीक है ना। तो ट्रांजैक्शन जब चल रही थी उस टाइम पे भी कोई चेक पॉइंट्स का कंसेप्ट नहीं है और जब हम लोग रिकवरी कर रहे हैं उस टाइम पे भी कोई चेक पॉइंट्स का कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। मतलब आप समझ पा रहे होंगे check pointing is not done at all, ठीक। अच्छा उसके बाद अब आपसे पूछ रहे हैं क्या क्या स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट है the same undo and redo list will be used while recovering again. देखो अगर आपको याद आ रहा हो मैंने वीडियो नंबर एक सौ सेवेंटी बनाया था, वीडियो नंबर एक सौ सेवेंटी था हमारा ये लॉग बेस्ड रिकवरी का, ठीक है। आप dbms प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, लॉग बेस्ड रिकवरी का वीडियो है, उसमें मैंने ये सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, बट स्टिल थोड़ा सा मैं आपको फटाफट से आइडिया दे देता हूँ। देखो जब भी सिस्टम क्रैश होता है तो लॉग फाइल को हम लोग सर्च करते हैं, ठीक है। ये मान लेते हैं लॉग फाइल है, इसको सर्च किया जाएगा और सर्च करते टाइम हम देखेंगे कौन कौन सी ट्रांजेक्शन स्टार्ट हुई है लेकिन कमिट नहीं हुई, और कौन कौन सी ट्रांजेक्शन ऐसी हैं जो स्टार्ट होके कमिट भी कर गई। तो जो ट्रांजेक्शन जो भी ट्रांजेक्शन स्टार्ट होके कमिट नहीं करी है उनकी ट्रांजेक्शन आईडीज को हम लोग अनडू लिस्ट में डाल देते हैं, ठीक है। और जो ट्रांजेक्शन स्टार्ट हुई है और साथ साथ कमिट भी हुई है उन ट्रांजेक्शन की ट्रांजेक्शन आईडीज को हम लोग रीडू लिस्ट में डाल देते हैं, ठीक है। तो रीडू लिस्ट और अनडू लिस्ट कुछ नहीं होती, ये ये एक लिस्ट मेंटेन करी जाती है ट्रांजेक्शन आईडीज की, ठीक है। तो ट्रांजेक्शन आईडीज को हम लोग इन लिस्ट में स्टोर कर लेते हैं और एक एक करके हम ट्रांजेक्शन आईडी देखते जाएंगे। जैसे अनडू लिस्ट में कोई ट्रांजेक्शन आईडी है टी वन, तो मैं क्या करूंगा टी वन को अनडू कर दूंगा, ठीक है। ऐसे ही कोई अनडू लिस्ट में ट्रांजेक्शन आईडी नजर आए टी टू, तो हम क्या करेंगे उसको अनडू कर देंगे। क्यों? क्योंकि वो स्टार्ट तो हुई है लेकिन कमिट नहीं हुई है। तो हो सकता था उसने कुछ चेंजेस डेटाबेस के अंदर कर दिए हों, तो वो जो भी उसने चेंजेस किए हैं वो ठीक नहीं है ना, क्योंकि वो पूरी तो अभी चली नहीं थी, ठीक है। तो एक किस्म से ट्रांजेक्शन अभी अधूरी चली थी, तो हम उसको अनडू कर देंगे, ठीक है। I think समझ पा रहे होगे। डिटेल में मैं बहुत ज्यादा नहीं जा रहा हूं, आप प्लीज मेरा वीडियो नंबर एक सौ सेवेंटी देखो लॉग बेस्ड रिकवरी का, उसमें मैंने सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। ओके, तो उन्होंने कहा क्या है, the same undo and redo list will be used while recovering again. Yes बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है। देखो एक बार सिस्टम क्रैश हुआ, आपने लॉग फाइल को सर्च किया, रीडू लिस्ट और अनडू लिस्ट आपने रेडी कर ली। अब जब आप रीडू या अनडू कुछ कुछ कर रहे थे ट्रांजेक्शंस को, वही है ना रिकवरी प्रोसेस। रिकवरी प्रोसेस में हम क्या कर रहे हैं, रीडू या अनडू कर रहे हैं ट्रांजेक्शंस को। अच्छा उस दौरान अगर फिर से सिस्टम क्रैश हो गया, मतलब फिर से कोई फेलियर हो गया, तो जब आप दोबारा से रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट करेंगे तो ऑब्वियसली आप उसी रीडू और अनडू लिस्ट से ही काम चलाएंगे ना। क्यों? क्योंकि आपको दोबारा से लॉग फाइल को सर्च करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी और कोई ट्रांजेक्शन तो चली ही नहीं है। जब कोई नई ट्रांजेक्शन चली नहीं है तो लॉग फाइल के कंटेंट एज it is है। अगर लॉग फाइल के कंटेंट एज it is है तो दोबारा से मैं रीडू और अनडू लिस्ट क्यों तैयार करूं, जो मेरे पास पहले से थी मैं उसी की हेल्प से अपना सारा काम कर लूंगा, ठीक है। तो obviously first option is correct, the same undo and redo list will be used while recovering again, ठीक है। तो मतलब मेन चीज आपको समझ में आ रही होगी, अगर एक बार सिस्टम क्रैश हो गया, उसके बाद हम लोग रिकवरी कर रहे थे और रिकवरी करते टाइम दोबारा से अगर क्रैश हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग रिकवरी प्रोसेस दोबारा से चला देंगे और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी डेटाबेस में, ठीक है, ओके। अच्छा, सेकंड ऑप्शन क्या कह रहे हैं, the system can not recover any further. ये बात बिल्कुल गलत है, मैंने अभी आपको समझाया कि सेम रीडू लिस्ट और अंडू लिस्ट की हेल्प से हम लोग सारा काम दोबारा से कर सकते हैं, मतलब रिकवरी हमारी सक्सेसफुल हो सकती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती। अच्छा next, the database will become inconsistent. ये बात भी बिल्कुल गलत है। अब इनकंसिस्टेंट क्यों बन जाएगा डेटाबेस? इनकंसिस्टेंट तो तब बनेगा ना जब मेरा रिकवरी प्रोसेस ढंग से चला ही नहीं। रिकवरी प्रोसेस तो हम चला रहे हैं ना अभी, एक बार जब हम चला रहे थे फेलियर हो गया, मैं आपकी बात मानता हूं, फेलियर होने के बाद आपने दोबारा से चलाया है, सेम रीडू और अंडू लिस्ट की हेल्प से हम लोग दोबारा से रीडू और अंडू कर लेंगे ट्रांजेक्शन को, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इनकंसिस्टेंट कब होएगा? जब ट्रांजेक्शन हमारी अधूरी चल के बंद हो गई। अधूरी चलने का तो यहाँ पे कोई कंसेप्ट है ही नहीं, ठीक है ना। हम अगर अधूरी चली थी, आधी चली थी तो हम उसको अंडू कर लेंगे, और अगर पूरी चल गई थी लेकिन उसके चेंजेस कुछ कुछ हुए थे और कुछ कुछ नहीं हुए थे तो हम उसको रीडू कर तो रहे हैं दोबारा से, तो एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं है, इनकंसिस्टेंसी आने का कोई चांस नहीं बनता, ठीक है। आपको थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा इनकंसिस्टेंसी कब पैदा होती है, जब one of the ACID property fail हो जाए, और एसिड प्रॉपर्टी तो हमारी फुलफिल हो ही रही होंगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे इनकंसिस्टेंसी आने का कोई सवाल नहीं उठता। लास्ट ऑप्शन क्या कह रहे हैं, all the transactions that are already undone and redone will not be recovered again. ये बात भी बिल्कुल गलत है, मैंने अभी आपको बताया था चेक पॉइंट्स का कंसेप्ट इन्होंने नहीं लगाया है, ना तो ड्यूरिंग रिकवरी और ना ही ड्यूरिंग ट्रांजेक्शन। जब ट्रांजेक्शन जब ट्रांजेक्शन चल रही थी उस टाइम पे भी कोई चेक पॉइंट नहीं था और रिकवरी के, के टाइम पे भी कोई चेक पॉइंट्स नहीं थे। तो अगर रिकवरी के टाइम पे चेक पॉइंट्स हम लोगों ने लगाए होते तो मैं कह सकता था कि all the transactions that are already undone and redone will not be recovered again, ठीक है, तो हम कह सकते थे। बट स्टिल यहाँ पे ऐसा कोई कंसेप्ट इन्होंने नहीं बोला है, तो ऑब्वियसली हमें उनको रिकवरी मतलब दोबारा से रिकवर करना पड़ेगा, मतलब दोबारा से रीडू और अंडू करना पड़ेगा, ठीक, ओके। तो डी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, तो finally A option is correct, ठीक, ओके, thank you.